नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल हूं और आपका स्वागत है Ajayastromoneyguru चैनल पर, जहां हम लाते हैं आपके लिए ताजे अपडेट और विस्तृत विश्लेषण विभिन्न वस्तुओं पर। आज हम बात करेंगे कच्चे तेल की गिरावट और उसके वनस्पति तेल बाजार पर पड़ते प्रभाव के बारे में। 28 अक्टूबर 2024 को वनस्पति तेल की कीमतों में तेजी से गिरावट आई, जिसका मुख्य कारण कच्चे तेल में भारी कमी थी। ब्रेंट कच्चे तेल के वायदा अनुबंधों में 5.3 प्रतिशत की गिरावट आई, जिससे कीमत इकहत्तर डॉलर और निन्यानवे सेंट प्रति बैरल पर पहुंच गई। हालांकि इसके बाद थोड़ी बढ़त हुई और यह बहत्तर डॉलर और तिहत्तर सेंट पर आ गई। इजरायल द्वारा ईरानी मिसाइल स्थलों पर हाल की हवाई हमलों ने, जो महत्वपूर्ण तेल बुनियादी ढांचे को टालते हुए किए गए, तात्कालिक आपूर्ति चिंताओं को कम किया और कच्चे तेल की कीमतों को नीचे धकेल दिया। इसने बायोडीजल फीडस्टॉक की मांग पर भी असर डाला है। कच्चे तेल के क्षेत्र में एशिया में मांग की बुनियादी बातों पर ध्यान केंद्रित किया गया है। ओपेक प्लस ने दिसंबर से एक लाख अस्सी हजार बैरल प्रतिदिन का मामूली उत्पादन वृद्धि घोषित की है, जो जुलाई से जारी लंबे समय से चली आ रही मूल्य कमजोरी को संबोधित करने के लिए है। हालांकि एशिया में कच्चे तेल की मांग कमजोर बनी हुई है। अक्टूबर में आयात 26.74 मिलियन बैरल प्रतिदिन रहने की उम्मीद है, जो सितंबर के 27.05 मिलियन बैरल प्रतिदिन से कम है। चीन, जो विश्व का सबसे बड़ा कच्चे तेल का आयातक है, ने आर्थिक सुधार में कमी के कारण साल दर साल तीन लाख पचास हजार बैरल प्रतिदिन की गिरावट दिखाई है, जिससे कच्चे तेल के बाजार और संबंधित क्षेत्रों पर और दबाव बढ़ रहा है। कच्चे तेल में गिरावट के बाद मलेशियाई पाम तेल के वायदा अनुबंधों में भी दूसरी बार गिरावट आई है। बरसा मलेशिया डेरिवेटिव्स एक्सचेंज पर बेंचमार्क जनवरी अनुबंध में इकतालीस रिंगिट या शून्य दशमलव नौ प्रतिशत की गिरावट आई, जिससे ये चार हजार चार सौ पचानवे रिंगिट प्रति मीट्रिक टन पर पहुंच गया, जो कच्चे तेल की कीमतों और बायोडीजल मांग में संभावित बदलाव को ट्रैक कर रहा है। शिकागो बोर्ड ऑफ ट्रेड पर सोयाबीन तेल के वायदा अनुबंधों में दो दशमलव चार सात प्रतिशत की गिरावट आई, जबकि डेलियन के सबसे सक्रिय सोयाबीन तेल और पाम तेल अनुबंधों में क्रमशः एक दशमलव पाँच सात प्रतिशत और एक दशमलव छह प्रतिशत की गिरावट आई। जैसे जैसे कच्चे तेल की कीमतें कमजोर होती जा रही हैं, बायोडीजल की मांग भी नरम हो सकती है, जिससे वनस्पति तेलों की बायोडीजल फीडस्टॉक के रूप में अपील कम हो सकती है और बाजार पर दबाव बढ़ सकता है। डॉलर के मुकाबले रिंगिट की शून्य दशमलव चार छह प्रतिशत की गिरावट ने भी पाम तेल को विदेशी खरीदारों के लिए थोड़ी अधिक प्रतिस्पर्धात्मक बना दिया है, जो सीमित समर्थन प्रदान कर रहा है। दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक और सब्सक्राइब करना न भूलें। आपके सवाल और सुझाव हमें कमेंट में जरूर बताएं। धन्यवाद।